सब्सक्राइब कीजिए Hari The Nursing Guru YouTube channel को और पास में जो बेल आइकन है उसके ऑल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली मेडिकल वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Hello friends, welcome back to our YouTube channel. मैं हरि नागर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Gallbladder Stone के बारे में, जिसको देसी भाषा में पित्ताशय की पथरी भी कहा जाता है और यह समस्या सामान्यतः महिलाओं में देखी जाती है। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको जानकारी देंगे कि आखिर में पित्ताशय में पथरी की समस्या किन कारणों से उत्पन्न होती है और जब भी यह समस्या उत्पन्न होती है तो उस व्यक्ति में किस प्रकार के लक्षण देखने को मिलते हैं और जब भी यह समस्या उत्पन्न होती है तो उस व्यक्ति को किस प्रकार की जांचें करवाना चाहिए, तो उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे। दोस्तों, इन सभी जानकारियों को पाने के लिए बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर में Gallbladder Stone या पित्ताशय की पथरी क्या होता है। यह एक प्रकार की पित्ताशय यानी कि गॉल ब्लैडर में होने वाली पथरी होती है, जो कि बाइल यानी कि पित्त अथवा कैल्शियम आयन अथवा कोलेस्ट्रॉल के गॉल ब्लैडर में जमने की वजह से होती है। जब भी ये तीनों चीज़ें मिलती है यानी कि कोलेस्ट्रॉल, कैल्शियम आयन और बाइल पिगमेंट, तो उसकी वजह से एक क्रिस्टल बनता है और क्रिस्टल बनने के बाद में कई सारे क्रिस्टल मिलकर एक स्टोन का निर्माण करते हैं। तो इसी की वजह से Gallstone की समस्या उत्पन्न होती है। अब हम बात करेंगे कि पित्ताशय में पथरी किन-किन कारणों से होती है। तो सबसे फर्स्ट कारण है इसका बाइल में यानी कि पित्त में अत्यधिक मात्रा में कोलेस्ट्रॉल का मौजूद होना। तो सामान्यतः क्या होता है, पित्त में मौजूद केमिकल लीवर के द्वारा निकलने वाले कोलेस्ट्रॉल को डिसॉल्व कर देता है, लेकिन यदि लीवर ज़्यादा मात्रा में कोलेस्ट्रॉल का निर्माण करता है तो कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल के रूप में परिवर्तित हो जाता है और कुछ समय बाद ये क्रिस्टल्स यानी कि बहुत सारे क्रिस्टल आपस में मिलकर एक स्टोन का निर्माण करते हैं। तो इस प्रकार से गॉल ब्लैडर में स्टोन की समस्या उत्पन्न हो सकती है। इसका दूसरा कारण है बाइल में यानी कि पित्त में अत्यधिक मात्रा में बिलिरुबिन का मौजूद होना। बिलिरुबिन एक प्रकार का केमिकल होता है जो कि रेड ब्लड सेल्स के टूटने से बनता है। यदि रेड ब्लड सेल्स अत्यधिक मात्रा में ब्रेकडाउन यानी कि टूटती है तो उस कंडीशन में अत्यधिक मात्रा में बिलिरुबिन का निर्माण होता है, जो कि पथरी बनने के लिए उत्तरदायी माना जाता है। तीसरा कारण है पित्ताशय का अच्छे से खाली नहीं हो पाना। यदि पित्ताशय का पित्त पूर्णतया खाली नहीं हो पाता है तो उस अवस्था में पित्त गाढ़ा हो जाता है, जिससे पित्ताशय में पथरी बनने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। अब हम बात करेंगे रिस्क फैक्टर के बारे में, यानी कि कुछ कारक ऐसे होते हैं जो पित्ताशय में पथरी की समस्या को उत्पन्न करने के लिए उत्तरदायी माने जाते हैं। तो सबसे फर्स्ट कारक है फीमेल, यानी कि यह समस्या महिलाओं में ज़्यादा देखने को मिलती है। दूसरा है फैमिली हिस्ट्री, यानी कि फैमिली में यह समस्या किसी को है तो होने वाली नेक्स्ट जनरेशन में भी ये समस्या उत्पन्न हो सकती है। उसके अलावा नेक्स्ट फैक्टर आता है, यदि किसी व्यक्ति की उम्र 40 या उससे ज़्यादा है तो उसमें भी ये समस्या देखने को मिल सकती है। या उसके अलावा कोई व्यक्ति एक्सरसाइज नहीं करता है तो उसमें भी ये समस्या देखने को मिलती है। या कोई महिला प्रेग्नेंट है तो उसमें भी ये समस्या देखने को मिल सकती है। उसके अलावा कोई व्यक्ति मोटापे का शिकार है तो उस वाली कंडीशन में भी ये समस्या देखने को मिलती है। या उसके अलावा कोई व्यक्ति डाइट में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा ज़्यादा लेता है या फैट की मात्रा ज़्यादा लेता है और फाइबर की जो डाइट होती है अगर वो कम लेता है तो उस अवस्था में भी यह समस्या उत्पन्न हो सकती है। उसके अलावा यदि किसी व्यक्ति में डायबिटीज़ है या लीवर की बीमारी है या ब्लड की बीमारी है जैसे कि कैंसर है तो उस अवस्था में भी यह समस्या उत्पन्न हो सकती है। उसके अलावा बहुत सारे व्यक्ति अपने मोटापे को कम करने के लिए बहुत ही जल्दी अपना वेट गिरा लेते हैं, तो उस अवस्था में भी यह समस्या उत्पन्न हो सकती है। उसके अलावा यदि कोई व्यक्ति मेडिसिन्स ले रहा है जैसे कि हार्मोनल थेरेपी हो गया या एस्ट्रोजन थेरेपी हो गया या कॉन्ट्रासेप्टिव का यूज़ कर रहा है या उसके अलावा कोलेस्ट्रॉल को कम करने वाली दवाई ले रहा है तो उस अवस्था में भी यह समस्या देखने को मिल सकती है। अब हम बात करेंगे कि पित्ताशय की पथरी कितने प्रकार की होती है। तो सबसे फर्स्ट आती है कोलेस्ट्रॉल Gallstone. यह मोस्ट कॉमन Gallstone होता है जो कि पीले कलर का होता है और यह पथरी कोलेस्ट्रॉल के अत्यधिक जमाव की वजह से उत्पन्न होती है। यदि गॉल ब्लैडर में अत्यधिक मात्रा में कोलेस्ट्रॉल का जमाव हो जाएगा तो वहाँ पर धीरे-धीरे क्रिस्टल बनने लगेंगे और बहुत सारे क्रिस्टल आपस में जुड़कर एक पथरी का निर्माण करते हैं। तो इस प्रकार से ये समस्या उत्पन्न हो सकती है। दूसरे प्रकार का Gallstone आता है पिगमेंट Gallstone. यह पिगमेंट Gallstone ब्राउन एवं ब्लैक कलर के स्टोन होते हैं, यानी कि भूरे एवं काले कलर के।
जो कि अत्यधिक बिलिरुबिन के जमाव की वजह से होता है। यदि गॉल ब्लैडर में अत्यधिक मात्रा में बिलिरुबिन का जमाव हो जाता है तो वहाँ पर धीरे-धीरे क्रिस्टल का फॉर्मेशन होता रहता है और बहुत सारे क्रिस्टल आपस में जुड़कर एक पथरी का निर्माण करते हैं और ये धीरे-धीरे समस्या उत्पन्न होने लगती है। अब हम बात करेंगे लक्षणों के बारे में, यानी कि जब भी किसी व्यक्ति में इस प्रकार की समस्या उत्पन्न होती है तो किस प्रकार के लक्षण उस व्यक्ति में देखे जा सकते हैं। जैसा कि फर्स्ट डायग्राम में यहाँ पर मेंशन कर रखा है, pain in the upper right portion of your abdomen, यानी कि जिस भी व्यक्ति में ये समस्या उत्पन्न हुई है उसके पेट के ऊपरी वाले भाग में और राइट वाले पार्ट में दर्द का आभास होता है। दूसरे वाले डायग्राम में शो कर रखा है pain in the centre of your abdomen just below your breast bone, जो आपकी ब्रेस्ट बोन होती है उसके निचले वाले पार्ट में दर्द का आभास होता है और वो भी स्पेशली पेट के सेंटर वाले पोर्शन में। उसके अलावा जी मचलना और उल्टी जैसी समस्या भी देखने को मिल सकती है। उसके अलावा आपके पेट का दर्द रेडिएट होकर राइट शोल्डर में चला जाएगा और राइट शोल्डर में जाने के बाद आपका जो दर्द होगा वो शोल्डर ब्लेड के बीच में चला जाता है और वहाँ पर दर्द का आभास होता है। उसके अलावा कुछ कॉमन Symptoms भी होते हैं जो कि उस पेशेंट में देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि पेट में स्वेलिंग होना, पेट का फूलना और पेट में गैस बनना, पेट का टेंडरनेस होना, ठंड लगकर बुखार आना और भूख न लगना, पसीना आना, जॉन्डिस होना और जॉन्डिस के लक्षण भी दिखना, जैसे कि डार्क कलर का यूरिन निकलना, क्ले कलर की स्टूल निकलना और इंडाइजेशन और गैस बनना और हार्ट बर्न जैसी समस्याएं भी देखी जा सकती हैं। अब बात करेंगे सीरियस Symptoms के बारे में, यानी कि जब भी किसी व्यक्ति में इस प्रकार के Symptoms देखे जाते हैं तो उस अवस्था में डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। तो जैसे कि पेट में स्वेलिंग होना, पेट का फूलना, पेट के अंदर गैस बनना और फीवर जैसी समस्या, यदि फीवर 101 से ऊपर है तो उस अवस्था में भी आप इमरजेंसी कॉल कर सकते हैं। पेट के अंदर बहुत ज़्यादा दर्द होना, जी मचलना और उल्टी आना, तो इस प्रकार की जब भी समस्या उत्पन्न होती है तो उसको सीरियस Symptoms समझकर डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। तो दोस्तों अब बात करने वाले हैं इन्वेस्टिगेशन यानी कि जांचों के बारे में। तो जब भी किसी व्यक्ति को पित्ताशय की पथरी की समस्या उत्पन्न होती है तो उस कंडीशन में किस प्रकार की जांचें उस व्यक्ति को करवानी चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ब्लड टेस्ट के बारे में। तो ब्लड टेस्ट इसलिए करवाया जाता है क्योंकि कभी-कभी इस प्रकार की समस्या में इन्फेक्शन भी हो सकता है या ट्यूब के अंदर ब्लॉकेज हो गया, तो उस कंडीशन को आइडेंटिफाई करने के लिए ही ब्लड टेस्ट करवाया जाता है। नेक्स्ट आता है अल्ट्रासाउंड। तो इस कंडीशन में पेट का अल्ट्रासाउंड करवाया जाता है ताकि बॉडी के अंदर का यानी कि पेट के अंदर का पता लग सके कि उसके अंदर क्या समस्या उत्पन्न हो रही है। नेक्स्ट आता है सीटी स्कैन। तो सीटी स्कैन भी एक तरीके से जो गॉल ब्लैडर है उसके अंदर चेक करने के लिए कि वहाँ पर क्या समस्या हो रही है, तो उसको रूल आउट करने के लिए सीटी स्कैन करवाया जाता है। उसके अलावा एमआरसीपी यानी कि मैग्नेटिक रेजोनेंस कोलेंजियोपेनक्रिएटोग्राफी, तो इसमें मैग्नेटिक फील्ड का यूज़ किया जाता है और रेडियो वेव्स का यूज़ किया जाता है ताकि जो गॉल ब्लैडर है उसके अंदर की पिक्चर ली जा सके कि गॉल ब्लैडर के अंदर क्या समस्या उत्पन्न हो रही है। नेक्स्ट आता है हिडा स्कैन। हिडा स्कैन एक प्रकार से गॉल ब्लैडर के फंक्शन को मॉनिटर करता है कि गॉल ब्लैडर अच्छे से बाइल को स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर स्क्वीज़ कर रहा है या नहीं कर रहा है। नेक्स्ट आता है ईआरसीपी यानी कि एंडोस्कोपिक रेट्रोग्रेड कोलेंजियोपेनक्रिएटोग्राफी। इस प्रकार के प्रोसीजर में माउथ के द्वारा एक ट्यूब स्मॉल इंटेस्टाइन में डाली जाती है जिसको एंडोस्कोप कहा जाता है और इस प्रकार के प्रोसीजर में एक डाई इंजेक्ट की जाती है। उस डाई से हम ये देख सकते हैं कि जो बाइल की जो डक्ट है उसमें किसी प्रकार की प्रॉब्लम तो नहीं है, वहाँ पर स्टोन तो नहीं है। अगर स्टोन है तो इस प्रोसीजर के द्वारा उस स्टोन को बाहर की तरफ रिमूव भी कर दिया जाता है। नेक्स्ट आता है एंडोस्कोपिक अल्ट्रासाउंड। इस प्रकार के प्रोसीजर में अल्ट्रासाउंड प्लस एंडोस्कोपी का यूज़ किया जाता है ताकि गॉल ब्लैडर के अंदर जो भी स्टोन है उसको देख सकें। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और किसी भी प्रकार की क्यूरीज हैं तो कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट करिए। Thank you so much.